हेलो दोस्तों, Deep Motivation चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, ये the power of faith का दूसरा पार्ट है। अगर आपने इसका पहला पार्ट नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर इसका पहला पार्ट देख सकते हैं। इस पार्ट में मैं आपको बाकी के सारे पॉइंट्स डिटेल में बताऊंगा। आप आगे के पॉइंट समझें, इसके लिए पहला पार्ट एक बार देख लीजिएगा। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम इस बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं। ऐसी ही जानकारी पाते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं। विश्वास का साइकिल। हमारा विश्वास दो तरह से विकसित होता है, नकारात्मक आस्था साइकिल और सकारात्मक आस्था साइकिल। आइए नकारात्मक आस्था साइकिल को समझें। दो टीमों के बीच में फुटबॉल मैच हो रहा है। एक है टीम ए और दूसरी टीम बी। मैच जिस शहर में हो रहा है वो टीम ए का होम टाउन है, और क्योंकि ये टीम ए का होम टाउन है इसीलिए ज्यादातर लोग टीम ए के लिए चीयर कर रहे हैं। अब मैच ऐसे मोड़ पे है जहां टीम ए आगे है और टीम बी पीछे है। आप इस सिनेरियो यानी कि परिदृश्य को अपने दिमाग में कल्पना करके बस इमेजिन कीजिए, सोचिए, देखिए। दोनों टीम्स ने एक ही आस्था के साथ इस मैच को शुरू किया था कि हम मैच जीतेंगे, लेकिन अब क्योंकि एक टीम आगे निकल चुकी है इससे दूसरी टीम सोच रही है कि आज हम हार जाएंगे। यही मुख्य शुरुआत है जहां पर अब उनको लगने लगा कि वो हार जाएंगे। अब दूसरी टीम के मन में नकारात्मक आस्था साइकिल की शुरुआत हो गई, जहां धीरे धीरे उनका मनोबल नीचे आने लग गया। हालांकि अब भी दूसरी टीम के पास में जीतने का मौका था, लेकिन अब उनका जीतने का भरोसा या आस्था कमजोर होने लग गया, इसीलिए उनका प्रदर्शन लगातार और ज्यादा खराब होने लगा। जब उन्होंने हार मान ली तो लूजर की तरह महसूस करने लगे, जिसका असर खराब प्रदर्शन के रूप में दिखा और वो टीम आखिरकार मैच हार गई। आइए अब इस नकारात्मक और सकारात्मक आस्था साइकिल को समझते हैं। अब आप टीम ए के बारे में सोचकर देखिए, जो धीरे धीरे टीम बी पर अपना दबदबा बना रही थी और लगातार जीत हासिल कर रही थी, जिससे उनका मनोबल ज्यादा बढ़ गया, वो उत्साहित हो गए और ज्यादा खुश महसूस करने लगे, जिससे उनका प्रदर्शन अच्छा होने लगा। हालांकि उनके भी कई गोल्स मिस हुए, लेकिन जीत के विश्वास से वो बाउंस बैक करते गए और मैच को अपने काबू में करते गए, और इस तरह गोल होने से दोबारा विश्वास और मजबूत होता गया। उन्होंने प्रेरित यानी कि मोटिवेटेड महसूस किया और सकारात्मक भावना से सकारात्मक कार्य किए, और परिणाम ये हुआ कि वो मैच जीत गए। दोनों टीम्स ने एक ही विश्वास के साथ मैच शुरू किया था कि जीत सकते हैं वो, लेकिन इसके बावजूद टीम बी हार गई, इसलिए नहीं कि उन्हें आस्था नहीं थी, बल्कि इसलिए क्योंकि उनका आस्था सकारात्मक से नकारात्मक में बदल गया। जबकि टीम ए ने पूरे मैच के दौरान अपने जीतने के सकारात्मक विश्वास को बनाए रखा और जीत गई। हम बचपन से जो सुनते, देखते और एक्सपीरियंस करते हैं, वो बातें हमारे faith के बीज की तरह बन जाती हैं। हम अपनी भावनाओं और विचारों पर इस हद तक विश्वास करने लगते हैं कि वो हमारे निजी वास्तविकता बन जाते हैं। हर विचार जिससे हम सहमत होते हैं, हर विचार जो हमें सहज लगता है, चाहे वो अच्छा हो या बुरा, जाने अनजाने हम उस पर विश्वास के आधार पर ही कदम उठाते हैं। जो बच्चे अपने अभिभावक यानी कि पेरेंट्स को बिना किसी शर्त दूसरों की मदद करते देखते हुए बड़े होते हैं, वो जाने अनजाने में खुद में एक हेल्पिंग नेचर विकसित करते हुए बड़े होते हैं। जब वो ऐसी स्थिति में होते हैं जहां उनके आसपास किसी को मदद की जरूरत होती है, तो वो फटाफट उनकी मदद कर देते हैं, क्योंकि वो अपने अंदर उस आस्था के बीज के साथ में जुड़े हुए होते हैं। उन्होंने अपने अभिभावक को ये कहते सुना है कि आपको लोगों के लिए दयालु और मददगार होना चाहिए। उन्होंने अपने अभिभावक को लोगों की मदद करते हुए देखा है, इसीलिए वो बड़े होने पर उस आस्था पर शक नहीं करते हैं, बल्कि खुशी खुशी उसे मान लेते हैं। दूसरा उदाहरण ऐसे बच्चों का है जो बच्चे अपने अभिभावक को आर्थिक रूप से यानी फाइनेंशियली स्ट्रगल करते देखते हुए बड़े होते हैं। अब आमतौर पर उनके घर में पैसों को लेकर कमी और नकारात्मक बातें की जाती हैं, इसीलिए जाने अनजाने में उनके मन में पैसों को लेकर नकारात्मक भावना भर जाती है। जैसे, अरे हमारे पास सभी ज़रूरत की चीज़ें नहीं हैं, जीवन आसान नहीं होता है और अपनी मनचाही चीज़ों के साथ जीवन जीना आसान नहीं है। अब ये बातें उनके लिए आस्था का बीज बन जाती हैं। जब तक वो अपनी उन भावनाओं और विश्वासों को बदलने की कोशिश नहीं करते हैं, तब तक उनके गरीब रहने और जिंदगी भर संघर्ष करने की भावना बनी रहती है। अपनी वास्तविकता से मुक्त होने के लिए उन्हें अपने गरीब रहने वाले विश्वासों को बदलकर अमीर बनने वाली बातों में भरोसा करना होगा। ऐसे बच्चे जिनके अभिभावक बहुत अमीर होते हैं, वो इस विश्वास के साथ बड़े होते हैं कि पैसे कमाना तो आसान है, मन चाहे लक्ष्य पाने के लिए हमेशा जरूरी उपलब्ध संसाधन होते हैं, आपको बस उन्हें ढूंढकर इस्तेमाल करने की जरूरत है। इस विश्वास की वजह से ऐसे मानसिकता वाले बच्चों के अमीर बनने के ज्यादा मौके होते हैं। तो सीख ये है कि पैसा, खुशी और सफलता पाने के लिए आप पैसों, खुशी और सफलता को लेकर अपने विश्वास को पहचान करें और अपने अंदर इनसे संबंधित सकारात्मक सोच के बीज बोएं। कुछ लोगों को लगता है कि आस्था के सही बीज बोने के बाद भी उनको मन चाहे परिणाम नहीं मिले। इसका कारण है कि उनके आस्था में मजबूती की कमी है। मन चाहे परिणाम पाने के लिए आपका मन अपने काम को लेकर अनकंडीशनल एंड अनशेकेबल होना चाहिए, यानी आपका आस्था इतना पक्का होना चाहिए कि कोई भी आपको गुमराह न कर सके। उदाहरण के लिए, अपने कॉर्पोरेट करियर में आगे बढ़ने के लिए एक नौकरी में अस्वीकारता के कारण आप अगली नौकरी को ढूंढना तो नहीं छोड़ सकते हैं ना। आपको बार बार अस्वीकारता के बाद भी अपने ऊपर भरोसे के साथ फिर से मेहनत करना आना चाहिए, क्योंकि कोई भी चीज़ हमेशा एक बार में नहीं मिलेगी। आपको बार बार मेहनत करनी होगी। शुरुआती दिनों में तो आप जो भी काम करेंगे उसमें अस्वीकारता और हार का सामना करके सीखते हुए आगे बढ़ने के लिए तैयार रहना होगा। दिन भर में हमारे मन में कई तरह के विचार आते हैं। अब तक आप जान चुके हैं कि हर विचार एक तरह से विश्वास का बीज है, लेकिन क्या हर विचार आपके दिमाग में रहना डिजर्व करता है? नहीं। सिर्फ उन्हीं विचारों को अपने दिमाग में रखें जो आपके सकारात्मक आस्था को मजबूत करने के लिए सहायता करें। फालतू के विचारों पर अपना समय बर्बाद ना करें, क्योंकि ऐसे विचारों से आप जरूरी काम पर ध्यान केंद्रित नहीं कर पाएंगे। अपने दिमाग में आने वाले विचारों को लेकर सचेत रहें। उन्हें अपनी हकीकत में लाने के लिए हमेशा आस्था से जुड़े विचारों को अपने दिमाग में दोहराते रहें, क्योंकि जिस चीज पर हम ध्यान देते हैं वो हमेशा बढ़ती है। उदाहरण के लिए, अगर आप व्यवसाय में सफल होना चाहते हैं तो आपको अपने व्यवसाय में सफलता के विचारों को सिर्फ एक आम विचार की तरह नहीं लेना चाहिए, बल्कि उस विचार पर खास ध्यान देना चाहिए। उस विचार पर पूरा ध्यान लगाना होगा और उस विचार की गहराई में जाना होगा ताकि आप उसे और ज़्यादा मजबूत बना पाएं। दूसरी सबसे ज़रूरी चीज़ हमारी भावना है। हम इंसानों का दिमाग इस तरह से बना है कि हम सिर्फ उन चीज़ों पर ध्यान लगा पाते हैं जो हमें अच्छे एहसासों से जोड़ देती है। उन्हीं विचारों पर हमारा अवचेतन मन सबसे पहले जाता है और यही विचार असल जिंदगी में हकीकत बनने लगते हैं। इसीलिए आस्था के बीज को मजबूती से बढ़ाने के लिए सकारात्मक भावना को उसके साथ जोड़िए। मजबूत इरादे के साथ आप जो चाहते हैं उसके बारे में सोचते हुए सकारात्मक महसूस करें। इस तरह आप बार बार अपने आस्था के लिए अपनी अटेंशन दिखाएं तो वो अपने आप ही एक महत्वपूर्ण सोच बन जाएगा और उस सोच को हकीकत बनाने के लिए आपको कार्य करने के लिए प्रेरित करेगा। आप अपने लाइफ में जिस चीज़ को चाहते हैं उसके बारे में मन में नकारात्मक विचार आने से वो चीज़ दूर होने लगती है, क्योंकि आपके मन में उसे लेकर आया हुआ नकारात्मक सोच इसे हकीकत बनने से रोकता है। आपका मन उस काम को करने का नहीं करेगा और आप ज़रूरी मेहनत नहीं कर पाएंगे, जिसका परिणाम असफलता के रूप में भी मिल सकता है। इसीलिए ऐसे में यह ज़रूरी है कि उसी चीज़ के लिए सकारात्मक आस्था में भरोसा करें ताकि उस नकारात्मक आस्था को दबा पाएं, सकारात्मक आस्था को मजबूत कर पाएं और अपने लक्ष्य के लिए ज़रूरी कार्य को ले सकें।
सकारात्मक भावनाएं। अब तक आपने जाना कि कैसे आस्था के बीज बोने से फल मिलते हैं। साथ ही अपने आस्था को पक्का करके लक्ष्य को पाना उतना ही आसान हो जाता है। अब अपने आप से एक सवाल पूछें कि क्या आप अपने जीवन में बड़ा बदलाव लाने की कोशिश कर रहे हैं? क्या आप ऐसे परिणाम हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं जो आज असंभव या जादुई लग रहे हैं? तो उन्हें हकीकत बनाने के लिए आज से ही उन्हें पाने वाली बातों में आस्था या भरोसा करना शुरू कर दें। इसे बोएं, इसकी देखरेख करें, इसे मजबूत बनाएं और जल्द ही आप इसे अपने जीवन में खिलते हुए देखेंगे। दुनिया में आज तक जो भी बनाया गया है, बनाया जा रहा है और बनाया जाएगा, पहले से ही उसकी इमेज बनने वालों के दिमाग में एग्जिस्ट करती है, जिन्होंने विश्वास के साथ इसकी कल्पना की थी। जैसे एप्पल कंपनी दुनिया के लिए बाद में बनी, लेकिन स्टीव जॉब्स के मन में ये पहले ही बन गई। उसी तरह से माइक्रोसॉफ्ट सॉफ्टवेयर लोगों के सामने बाद में आई, लेकिन बिल गेट्स के मन में ये कंपनी पहले ही बन चुकी थी। इन लोगों की तरह आपकी कल्पना में भी अपार संभावनाएं छुपी हुई हैं। आज जो चीजें आपको अपनी आंखों से दिख रही हैं वो किसी इंसान की कल्पना का ही परिणाम है। इसीलिए जब आप नकारात्मकता या परिसीमन का सामना करें, कभी आपको अस्वीकारता का सामना करना पड़े या परेशान करने वाली और आपके संभावना से ज्यादा प्रयासों की डिमांड करने वाली स्थिति आए, तो याद रखें कि आपके अंदर अनंत संभावनाएं हैं जो इस अनदेखे दुनिया में मौजूद हैं। ये सच्चाई आपकी जागरूकता को बढ़ाएगी और आपके विचारों को हकीकत बनने के तरीके ढूंढने में समर्थन करेगी। हर इंसान जीवन को अद्भुत बनाना चाहता है, जिसके लिए वो दिन भर सोचता है, लेकिन कुछ लोग ही इसे सच में अद्भुत बनाते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि वो सही समय पर सही बात में भरोसा करते हैं। कई बार जीवन के उतार चढ़ाव की वजह से जरूरी आस्था से भटक जाते हैं। इसीलिए इन्हें याद रखने के लिए लेखक faith फेयर बुक बनाने के लिए कहते हैं। इसके लिए अपने सकारात्मक आस्था और विचारों को एक जगह पर लिख लीजिए। ऐसा करके उन बातों में आपका भरोसा मजबूत बनेगा। इसके लिए एक छोटी सी डायरी आप बना सकते हैं, जहां आप अपने दिन भर के महत्वपूर्ण विश्वासों को लिखें और हफ्ते में एक बार उसे पढ़ें। ऐसा करने से आप अपने सकारात्मक विश्वासों को लेकर ज्यादा क्लियर हो जाएंगे। हम में से हर किसी की अपनी वैल्यूज और उद्देश्य की अपनी मानसिकता है। इसके बारे में स्पष्टता के लिए इन सभी को faith फेयर बुक में लिखना जरूरी है। अपनी faith फेयर बुक लिखते समय ध्यान रखें कि ये faith फेयर बुक आपके आस्था को हकीकत बनाने का स्रोत है, जिसमें आप पूरे विश्वास के साथ अपने उन विश्वासों को लिखते हैं जिन्हें हकीकत बनाना चाहते हैं, जिससे आप जो चाहते हैं उसके लिए आस्था के बीज बोते हैं।
इसीलिए बिना ये सोचे कि आस्था को हकीकत बना सकते हैं या नहीं, तटस्थ होकर faith फेयर बुक को लिखें। जब आप faith फेयर बुक को तटस्थ आस्था के साथ लिखेंगे तो अपने जीवन में चमत्कारपूर्ण परिवर्तन को अनुभव करेंगे। आस्था के इस किताब में अपने दीर्घकालिक लक्ष्यों को लिखें और समय समय पर इसे देखते रहें। दीर्घकालिक लक्ष्यों के अनुसार लघुकालिक लक्ष्यों को बनाएं और इस यात्रा के दौरान आने वाली चुनौतियों का सामना करें और याद रखें कि अपने दीर्घकालिक लक्ष्यों और विश्वासों को नहीं बदलेंगे। दोस्तों, आपके क्या विचार हैं इस वीडियो के बारे में, नीचे हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करने के साथ साथ अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ में जरूर शेयर कीजिएगा और ऐसे ही जानकारी पाते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।